उत्तर कोरिया के तानाशा किम जोंग के बारे में शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो नहीं जानता होगा। अक्सर अपने कारनामे के वजह से किम जोंग हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। उत्तर कोरिया को एक गुप्त देश माना जाता है क्योंकि यहां से जुड़ी बाते बाहरी दुनिया में बहुत कम ही पहुँचती हैं। बता दे कि उत्तर कोरिया में शासक की मौत के बाद उसके लिए रोने का भी रिवाज है। अगर कोई इस रिवाज को नहीं पूरा करता है, तो किम परिवार उसे दंडित भी करता है। साल 2011 में किम जोंग उन अपने पिता किम जोंग इल की मौत के बाद उत्तर कोरिया के सरवोच नेता बने थे। उनके दादा किम सुंग उत्तर कोरिया के संस्थापक और पहले नेता थे, जिनकी मौत साल 1994 में हुई थी। इसके बाद किम जोंग उनके पिता किम जोंग इल ने सत्ता संभाली। कहते हैं कि उत्तर कोरिया के हर घर में किम जोंग के पिता और उनके दादा की तस्वीरे लगाना अनिवार रहे है। किम जोंग इलकी मौत के बाद प्रजा को शोक सभा में खुल कर रोने का आदेश मिला। इस शोक सभा में लोग पूरे दम से चल्ला चल्ला कर और छाती पीट कर रोए और जो ठीक से नहीं रो सका, वो अगले ही दिन गायब हो गया। इस बात की मीडिया में भी काफी चर्चा रही थी। देली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक, शासत की मौत के बाद नए राजा किम जोंग उनने पिता के लिए बहुत सी शोक सभाई रखी। इन शोक सभाव में जनता को आकर रोकर ये साबित करना था कि वे पुराने राजा से प्यार करते थे। शोक सभाव में रोना किम परिवार के लिए उनकी वफादारी का भी सबूत था। दस दिन की शोक सभा के बाद प्रिटिसिज्म सेशन हुआ जिसमें किम खुद उपस्थित थे। इस सेशन में तय हुआ कि ठीक से नहीं रोने वालों को तुरंत छे महीने की कड़ी कैड में रखा जाए। इसके बाद हजारों दोशियों को रातों रात घर से उठा लिया गया। कम रोने की वजह से बहुतों का पूरा का पूरा परिवार ही महीनों लेबर कैम्प में रहा। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। हमारी चैनले को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को दबाना मत भूलिए।